Iran एटम बम बनाने के बहुत करीब पहुंच गया है। सारे सैंक्शंस के बावजूद उसने बयान दिया है कि सेंट्रीफ्यूगल्स बनाना वो जारी रखेगा और लगता ऐसा है कि या तो IRAN के पास एटम बम है या बहुत जल्दी वो एटम बम जब चाहे तब बना सकता है। उधर Israel से छह सैनिकों की खबर आई है कि उन्होंने खुदकशी की है। इसके पीछे वजह क्या है इसको जानेंगे और टर्की हूथी के ऊपर, यमन के ऊपर हमले करने की बात क्यों कर रहा है, इस पर भी डिटेल से बात करेंगे। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए पूरा वीडियो। नमस्कार, मैं ashok kumar pandey, स्वागत है आपका टीसीएच पर। हाजिर हूं Israel, फलस्तीन, Lebanon, IRAN, रूस, यूक्रेन, मिडिल ईस्ट और इसके बहाने सारी दुनिया की खबरें लेकर। इस समय अमेरिका और Israel की सबसे बड़ी चिंता यह है कि IRAN कहीं एटॉमिक बम ना बना ले। अमेरिका के पास एटॉमिक बम है, Israel के पास एटॉमिक बम है, अमेरिका के साथियों के पास जो नाटो मेंबर्स हैं उनमें से ज्यादातर के पास एटॉमिक बम है, लेकिन सारी चिंता यह लगी हुई है कि IRAN कहीं एटॉमिक बम ना बना ले। अभी उसके यहां इंस्पेक्शन वगैरह कराया गया, फिर सैंक्शन लगाने की बात हुई। trump जो है वो पूरी प्लानिंग बना के बैठे हुए हैं कि IRAN के ऊपर बहुत सारे सैंक्शन लगा देंगे। ये सारा डर सिर्फ इसलिए है कि कहीं IRAN एटॉमिक बम ना बना ले। लेकिन IRAN ने बहुत साफ कहा है कि एटॉमिक बम बनाने के लिए हमें जो कुछ करना होगा, लफ्ज ये नहीं है, लफ्ज अलग हैं, ये लफ्ज राजनीति में नहीं चलते, ये लफ्ज हम जैसे सहाफी यहां पे कह सकते हैं, वो नहीं कह सकते। उन्होंने कहा है कि जो जो जरूरत हमें होगी बम बनाने के लिए उसको हम डेवलप करेंगे। सेंट्रीफ्यूगल्स डेवलप करने की बात है। ये जो खबर आप पूरी पढ़ रहे हैं ये इरना से है, यानी IRAN की जो अपनी न्यूज एजेंसी है वहां से है, और इसको पढ़ के कोई भी साफ समझ सकता है कि IRAN या तो एटॉमिक बम बना चुका है या तो एटॉमिक बम जब चाहे वो बना सकता है। वैसे मैं बार-बार आपको याद दिलाता हूं कि trump ने कभी कहा था कि IRAN जब चाहे 24 घंटे में एटॉमिक बम बना सकता है। दरअसल पूरे मिडिल ईस्ट में अगर कोई चुभ रहा है अमेरिका और Israel की आंख में तो वो अकेला IRAN है। इराक को खत्म कर दिया जब सद्दाम हुसैन वहां पर ताकतवर थे तो इराक को खत्म कर दिया गया, लीबिया ताकतवर था उसको खत्म कर दिया गया, और इराक और लीबिया के अलावा कोई ऐसा मुल्क नहीं है जो खुल के फलस्तीन के साथ खड़ा हो। आज IRAN फलस्तीन के साथ खड़ा है तो जाहिर है कि अमेरिका किसी भी तरह IRAN को तबाह बर्बाद करना चाहता है। आज तक हो भी गया होता, अभी तक Israel ने न जाने कितने बम गिरा दिए होते IRAN के ऊपर, लेकिन उसको पता है कि IRAN के ऊपर बम गिराने का मतलब यह होता है कि बदले में Israel की तबाही बिल्कुल निश्चित है। अभी हाल में IRAN के आर्मी के आई आईआरजीसीए के जो हुसैन सलमानी साहब हैं, आज ही उनका यह बयान आया है कि Israel बिल्कुल तैयार रहे, हम सही वक्त पे हमला करेंगे और इस बार Israel को अच्छा खासा नुकसान पहुंचाएंगे। लगातार ये चल रहा है, Israel कभी कहता है हम हमला करेंगे, कभी कहता है IRAN हम हमला करेंगे, लेकिन ये नूरा कुश्ती नहीं है, यह कतई नूरा कुश्ती नहीं है। दोनों वेट कर रहे हैं, दोनों देख रहे हैं कि कौन सा सही टाइम होगा जिस समय हमला होगा, और दोनों में से अगर कोई एक हमला करता है तो मैं आपको बता चुका हूं कि इस बात पे मुहर लग जाएगी कि थर्ड वर्ल्ड वार वाकई शुरू हो गया है, क्योंकि यूक्रेन और रशिया के बीच में जिस तरह का वार चल रहा है, कल ही यूक्रेन के एक एक्स आर्मी ऑफिसर ने कहा था कि वर्ल्ड वार थर्ड शुरू हो चुका है। रशिया से अमेरिका पार तो पा नहीं रहा है। यूक्रेन ने हमला किया तो बदले में रशिया ने ऐसा हमला किया जिसको इंटरसेप्ट करना ही मुश्किल था। और अब यूक्रेन की जो राजधानी है कीव, वहां के हालात आप देखेंगे तो अमेरिका अपनी एम्बेसी बंद कर चुका है, यूनाइटेड किंगडम अपनी एम्बेसी को कंट्रोल कर रहा है, छोटा कर रहा है। वहां कंडीशन यह है कि जितने भी नाटो के मेंबर्स हैं जो यूक्रेन को लगातार भड़का रहे हैं कि तुम लड़ो, यूक्रेन को हथियार दे रहे हैं, सबको मालूम है कि अगर कीव पे हमला होगा तो यूक्रेन बचा नहीं पाएगा। यह कंडीशन यूक्रेन और रशिया के बीच में है। कल मैं पढ़ रहा था क्रोएशिया के राष्ट्रपति का बयान, और वो बयान मुझे बहुत मजेदार लगा। उन्होंने कहा कि अगर इन लोगों को यह लगता है कि यूक्रेन हमला करेगा और रशिया पलट के हमला नहीं करेगा तो या तो ये बेवकूफ हैं और या फिर इनका दिमाग खराब हो गया है। तो ये हालात हैं। ऐसे में IRAN को कैसे भी कंट्रोल करना चाहता है। अभी हाल में IRAN के ऊपर यह भी आरोप लगा कि वो रशिया की मदद कर रहा है, इसलिए उसके ऊपर और सैंक्शन लगा दिए। भाई तुम यूक्रेन की मदद करो, तुम Israel की मदद करो, तब बिल्कुल सब कुछ ठीक है, लेकिन रशिया की कोई मदद कर दे तो वो गलत है। ये जो गुंडागर्दी है, ये जो डिप्लोमेसी के नाम पर गुंडागर्दी है, ये गुंडागर्दी अब बहुत दिन नहीं चलने वाली है। आईसीसी का जो फैसला आया था कल मैंने आपको बताया था, और कल भी मैंने कहा था कि इसके कैस्केडिंग इफेक्ट्स होंगे, ये आगे तक जाएगा, ये यहीं पर ठहरेगा नहीं। सोचिए, बर्तानिया, ब्रिटेन जो अमेरिका का सबसे करीबी है, उसने बिल्कुल साफ कर दिया है कि अगर गैलेंट और नेतन्याहू वहां आते हैं तो उनको गिरफ्तार किया जाएगा। और सिर्फ इंग्लैंड ने नहीं, मैंने कल तमाम सारे मुल्कों के नाम गिनाए थे और अब कोलंबिया भी उसमें शामिल हो गया है। कोलंबिया ने कहा है कि अगर हमारे यहां नेतन्याहू या गैलेंट आने की हिम्मत करेंगे तो उन लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा। Israel इतने गुस्से में है, Israel के समझ में नहीं आ रहा है क्या करे। एक तरफ Lebanon में नहीं घुस पा रहा है, दूसरी तरफ हमास को पूरी तरह से खत्म करने के उसके दावे रोज गलत साबित हो रहे हैं। तो अब वो यही कर सकता है। कल उसने एक छह मंजिली इमारत को गिरा दिया, एक छह मंजिली इमारत को मिसाइल का निशाना बनाया, जिसमें चार लोगों के मारे जाने और कई लोगों के घायल होने की खबर है। और फिर यह बहाना बनाया कि Lebanon में जो हिजबुल्लाह के ऑपरेशन चीफ हैं उनको मारने के लिए यह हमला किया गया था, जबकि वो वहां पर नहीं थे। तो बहुत सिंपल सी बात है, कि आर्मी की लड़ाई में तो उसकी हालत खराब है, आर्मी की लड़ाई में वो एक कदम आगे नहीं बढ़ पा रहा है, तो बस एक ही तरीका है कि सिविलियंस को मारो, मकान गिराओ, ताकि Lebanon के अंदर से हिजबुल्लाह के ऊपर प्रेशर पड़ना शुरू हो जाए। लेकिन प्रेशर उल्टा जा रहा है। कल की खबर यह है कि Israel के छह सैनिकों ने, कम से कम छह सैनिकों ने आत्महत्या की है, खुद की जान दे दी है, खुदकुशी की है। आप सोच सकते हैं कि प्रेशर किधर पड़ रहा है। आप कह रहे हैं आप जंग जीत रहे हैं, दूसरी तरफ आपके यहां सेना में भर्ती होने के लिए लोग नहीं मिल रहे हैं। आप कह रहे हैं आप जंग जीत रहे हैं, दूसरी तरफ आपके सैनिक जो हैं वो खुदकुशी कर रहे हैं। आप कह रहे हैं आप जंग जीत रहे हैं और नॉर्दर्न Israel अभी तक खाली पड़ा हुआ है। आप लाख कोशिशें कर रहे हैं लेकिन लोग अपने घरों में आने को तैयार नहीं हैं। कल के कल हिजबुल्लाह ने 26 ड्रोन्स के साथ, 26 ड्रोन्स के साथ हाइफा और उसके आसपास हमला किया है और कल के कल नेवातिम बेस पर एक बड़ा हमला किया है हूथी ने। यमन जो है लगातार हमले कर रहा है। अभी कल के कल मैं आपको बताऊं कि नेवातिम के बेस पर हमला हुआ है। अब Israel के अंदर से कभी यह खबर निकल के नहीं आएगी कि उसमें कितना नुकसान हुआ है, लेकिन अगर हमला हुआ है तो नुकसान होना लाजिम है। मजेदार है अरब देशों के नाटक। टर्की अपने एक जहाज से सामान भेज रहा था Israel को, हूथी ने उस पर हमला किया और जब हूथी ने उस पर हमला किया उसको तबाह कर दिया। अब टर्की कह रहा है कि हम हूथी के खिलाफ अपनी जहाजें भेजेंगे जो हूथी पर हमला करेंगे, यमन पर हमला करेंगे। Israel के खिलाफ आप सिर्फ जबानी जमा खर्च करते हैं, उसको माल भिजवाते हैं, इंटरनेशनल मंच पे जाकर बड़ी बड़ी बातें करते हैं आर्दोगा, लेकिन हमला किस पे करेंगे? हमला वो यमन पे करेंगे। Israel पे कभी हमला करने की औकात नहीं होगी, क्योंकि Israel तो अमेरिका का दोस्त है और वो खुद अमेरिका के गुलाम है। तो बातें कितनी भी कर लें, यूनाइटेड नेशंस में कुछ भी बोल लें, अरब लीग की मीटिंग में कुछ भी बोल लें, कहीं भी कुछ भी बोल लें, लेकिन फाइनली जब हमला करने की बात आएगी तो यमन पर हमला करेंगे और यह साबित कर देंगे कि वो चाहे कितना भी नाटक कर रहे हों, असल में वो अमेरिका और Israel के साथ हैं, उनके यहां से जहाजें सामान पहुंचा रही हैं और Israel की वो हर तरह से मदद कर रहे हैं ताकि Israel Lebanon में और gaza में खूरेजी कर सके, लोगों को मार सके, जेनोसाइड कर सके। और जब सब कुछ ये चल रहा है, मैंने आपको बताया कि ब्रिटेन, कोलंबिया, स्पेन, आयरलैंड, कितनी सारी कंट्रीज ने ये कह दिया है कि आईसीसी का फैसला हम मानेंगे। उस समय मैं आपको अमेरिका के एक सेनेटर का बयान बताता हूं। ये बहुत सीनियर सेनेटर हैं, कल भी मैंने इनकी बात की थी। इनका नाम है लिंडसे ग्राहम। लिंडसे ग्राहम साहब की कहानी कल मैंने आपको सुनाई थी कि जब रशिया के ऊपर, पुतिन के ऊपर यही अरेस्ट वारंट जारी हुआ था तो लिंडसे अब्राहम साहब बहुत खुश थे और लिंडसे ग्राहम साहब जो है तारीफें कर रहे थे आईसीसी की।
अब जब यह बयान जारी हुआ है तो पहले तो उन्होंने आईसीसी की मलामत की। वैसे मैं आपको बता दूं कि एलन मस्क जो twitter चलाते हैं, उन्होंने भी बेंजामिन नेतन्याहू ने आईसीसी की मलामत करते हुए जो वीडियो लगाया था उस वीडियो को रिट्वीट किया था। आप सोच सकते हैं किस तरह के ये लोग हैं। ये कहते हैं कि हमारा जो प्लेटफॉर्म है वो न्यूट्रल है और अपने प्लेटफॉर्म पे खुद जो है वो Israel के साथ खड़े होते हैं फलस्तीन के खिलाफ। खैर, बात हो रही थी लिंडसे ग्राहम की। लिंडसे ग्राहम का एक बयान आया है, उस बयान में कहते हैं कि अगर हमारे जो एलाई हैं, जो हमारे साथी हैं, कनाडा है, इंग्लैंड है, फ्रांस है और इस तरह के जो हमारे साथी हैं, अगर वो मुल्क भी Israel के किसी आदमी को गिरफ्तार करेंगे, नेतन्याहू को गिरफ्तार करेंगे बेसिकली, या गैलेंट को गिरफ्तार करेंगे, या आईसीसी के साथ खड़े हुए दिखाई देंगे, तो हम उनके खिलाफ भी सैंक्शन लगाएंगे। लिंडसे का जो ये बयान है उसका मुझे आपको तो कोई फर्क नहीं पड़ता, हम तो जानते हैं। लेकिन जो ये यूरोपियन कंट्रीज हैं जो कुत्ते की तरह पीछे पीछे लगी रहती हैं अमेरिका की, अमेरिका कहता है उठ जाओ तो उठ जाती हैं, बैठ जाओ तो बैठ जाती हैं, और जो अरब हुक्मरान हैं जो अमेरिका के सामने लगातार सजदों में रहते हैं, उनके लिए यह जरूर बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। जहां Israel की बात आएगी वो ना इंग्लैंड के साथ खड़ा होगा, ना कनाडा के साथ खड़ा होगा, ना फ्रांस के साथ खड़ा होगा, ना सऊदी अरबिया के साथ खड़ा होगा, ना कतर के साथ खड़ा होगा, ना कुवैत के साथ खड़ा होगा, ना तुर्की के साथ खड़ा होगा, वो सिर्फ और सिर्फ Israel के साथ खड़ा होगा। आज अगर Israel सऊदी अरबिया पे हमला कर दे तो अमेरिका सऊदी अरबिया के साथ नहीं खड़ा होगा। और Israel का जो ख्वाब है ग्रेटर Israel, उसमें आधा से ज्यादा अरब का हिस्सा शामिल है। तो यह मुल्क नहीं समझ पा रहे कि Israel एक एक करके हड़पता जा रहा है, एक एक करके इलाके हड़पता जा रहा है, और कल जब इनकी बारी आएगी तो कोई नहीं होगा जो इनके साथ खड़ा हो। लेकिन यह मुल्क अभी अय्याशी करने में लगे हुए हैं, ये मुल्क अभी गुलामी करने में लगे हुए हैं। इनकी समझ में नहीं आ रहा है कि आज फलस्तीन, Iran, Lebanon, सीरिया जैसे मुल्कों का नंबर है, कल इनका नंबर भी आएगा। उधर सीज फायर को लेकर बहुत सारी चर्चाएं हो रही हैं। बीच में ऐसी खबरें आई कि हमास हर हाल में सीज फायर मानने को तैयार है, लेकिन हमास ने तुरंत साफ कर दिया कि हम ऐसा कोई सीज फायर नहीं मानेंगे जिसमें जंग ना रुके। यानी जब तक जंग नहीं रुकेगी, जब तक वहां के हॉस्पिटल्स पे, अभी वहां एक हॉस्पिटल पे हमला हुआ, कमाल रादवान हॉस्पिटल पे हमला हुआ और उसको पूरी तरह से तबाह बर्बाद कर दिया गया। इसके पहले डॉक्टर्स को गिरफ्तार किया गया था और टार्चर दे दे के मार दिया गया था। तो बहुत साफ कहा है हमास ने कि जब तक यह सारा खेल Israel खत्म नहीं करेगा, हम एक भी अगवा किए हुए बंदे को नहीं छोड़ेंगे। दरअसल Israel की कोई प्रॉब्लम है तो सिर्फ इतनी है कि उसके लोग, और सिर्फ Israel के नहीं, उसमें अमेरिकी भी शामिल है, रशियन भी शामिल है, उसके लोग अगवा किए हुए हैं, उसके लोग हमास के कब्जे में हैं। और इतनी गोलाबारी के बावजूद, इतने लोगों को मारने के बावजूद, इतने शहरों को बर्बाद करने के बावजूद अपने अगवा किए हुए लोगों को छुड़ाने में Israel आज तक नाकाम है। माना जाता है कि मोसाद की निगाह सब जगह है, लेकिन वही मोसाद ये तलाश नहीं कर पा रहा है कि अगवा किए हुए लोग कहां हैं। अगर हमास खत्म हो गया होता तो अगवा किए हुए लोग अपने आप चल के चले आते। यही बताता है कि हमास खत्म नहीं हुआ है। कल मैंने आपको बताया था कि मोहम्मद दईफ के बारे में Israel ने कहा कि उसको मार दिया है हमने, और अब यह खबर आई कि आईसीसी ने जो वारंट जारी किया उसमें मोहम्मद दईफ का भी नाम है, इसका मतलब वो जिंदा है। तो खैर, हमास ने बिल्कुल क्लियर किया कि जब तक पूरी तरह से जंग रोकी नहीं जाएगी हम एक भी अगवा किए हुए लोगों को नहीं छोड़ेंगे। और इसी के साथ साथ Lebanon में जो सीज फायर की बात चल रही है, जिसमें 60 दिन के सीज फायर की बात चल रही है, वहां भी हिजबुल्लाह ने बहुत साफ किया है कि ऐसी हम कोई शर्त नहीं मानेंगे जिसमें हमें हथियार रखना पड़े और जिसमें Israel को यह इजाजत मिले कि वो जब चाहे Lebanon के अंदर घुसा चला आए। तो कुल मिला जुला के हालात यह हैं कि जंग लगातार चल रही है। Iran एटम बम बनाने की तैयारी कर रहा है, क्योंकि जानता है वो कि अगर उसके पास एटम बम होंगे, और तैयारी कर रहा है या बना चुका है ये किसी को नहीं पता है, लेकिन इतना बिल्कुल सेफली कहा जा सकता है कि Iran एकदम तैयार है एटम बम के लिए। और वो जरूरी इसलिए है क्योंकि Israel अगर हमला करता है तो वो सबसे बड़ा डिटरेंट होगा। अगर Israel को यह पता है कि Iran के पास एटॉमिक बम है तो वो हिम्मत नहीं करेगा Iran के ऊपर बड़ा हमला करने की, क्योंकि वो जानता है कि Iran से अगर एटॉमिक बम चले तो पूरा Israel खत्म हो जाएगा। इसलिए Iran लगातार एटॉमिक बम बनाने की बात कर रहा है, एटॉमिक बम की बात कर रहा है, और अमेरिका और Israel लगातार कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरह Iran के पास कोई एटॉमिक बम ना हो। एक के बाद एक सैंक्शन लाया जा रहा है। हालांकि सैंक्शंस का समय अब खत्म हो चुका है। रशिया के ऊपर सैंक्शन लगाया गया था, रशिया के पास क्या नहीं है। चाइना के ऊपर सैंक्शन लगाया गया था, चाइना इस समय दुनिया का सबसे अमीर देश है। और Iran के ऊपर सैंक्शन लगाया गया था कि कोई उसको हथियार ना बेचे, और अब यह सैंक्शन लगाया जा रहा है कि Iran से कोई हथियार ना खरीदे। इसका मतलब बहुत साफ है कि Iran ने सैंक्शन के टाइम में, जिस समय आप सैंक्शन लगा के बैठे हुए थे, जिस समय आप उसका तेल और बाकी सारा माल और असबाब खरीद नहीं रहे थे, उसको बेच नहीं रहे थे, उसने अपने हथियार भी डेवलप कर लिए और अपने ऑयल के लिए मार्केट भी तलाश लिया। और वो ना तो अमेरिका के ऊपर डिपेंडेंट है ना यूरोप के ऊपर डिपेंडेंट है। कहानी यह है कि रशिया, जिसके ऊपर आपने बैन लगाया था कि उसका तेल ना खरीदा जाए, यूरोप ने आपकी बात मानी और फाइनेंशियली बर्बाद हो रहा है। इंडिया जैसे मुल्क ने होशियारी की नहीं माना और वो रशिया से तेल खरीद के यूरोप को अब तेल सप्लाई कर रहा है। तो सैंक्शंस की कहानी ये हो गई है। सैंक्शंस कहीं भी किसी भी तरह से Iran को बहुत ज्यादा असर नहीं पहुंचाने वाले। दूसरा, जहां जंग चल रही है, Lebanon के साथ जंग तेज चल रही है, लगातार उसके रिहायशी इलाकों पर हमला किया जा रहा है, लेकिन आर्मी टू आर्मी की लड़ाई में कोई बड़ी सफलता मिलती Israel को नहीं दिखाई दे रही है। अगर उसके सैनिक आत्महत्या कर रहे हैं, अगर उसको नए सैनिक नहीं मिल रहे हैं, अगर उसकी इकॉनमी बर्बाद हो रही है, तो यह Israel के लिए बहुत अच्छे साइंस नहीं है। तो अगर सीज फायर होता है तो जितनी जरूरत Lebanon या हमास को है उतनी ही जरूरत Israel को भी है। बस सारा मामला यह है कि नेतन्याहू नहीं चाहता है सीज फायर हो, क्योंकि अगर सीज फायर होता है तो उसकी कुर्सी जानी तय है। लेकिन वहां की आर्मी, वहां के लोग लगातार सीज फायर के लिए दबाव बना रहे हैं और बहुत मुमकिन है कि अगले 15-20 दिन में आपको सीज फायर दिखाई दे, कम से कम 60 दिन का Lebanon में और इसी के आसपास का gaza में हमास के साथ। अब यह क्या होता है, कैसे होता है, या जंग और तेज होती है, यह सारा कुछ आने वाले वक्त में समझ में आएगा और जैसे जैसे डिटेल्स आएंगी मैं आपसे शेयर करता हूं, करता रहूंगा। जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे वीडियोस। और अगर आपको लगता है कि ये वीडियोस काम के हैं तो अपने दोस्तों, अपने रिश्तेदारों को भेजिए। आप जानते ही हैं पिन कमेंट और जो हमारा डिस्क्रिप्शन होता है उसको खोल के आप जैसे भी हमारी मदद करना चाहें, हमारे साथ खड़ा होना चाहें, खड़े हो सकते हैं। आप साथ हैं तो कैमरे और सत्ता की आंख में आंख डालकर मैं लगातार हक की बात, सच की बात करता रहूंगा।